प्राचीन काल में एक तपस्वी ने महादेव के दर्शन हेतु घोर तपस्या करी।
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।
उनकी तपस्या से प्रसन्न होकर महादेव ने उन्हें दर्शन दिए।
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।
उठिए मुनिवर, उठिए।
हे महादेव, मैं आपके दर्शन पाकर आज धन्य हो गया।
वत्स, इतनी घोर तपस्या का क्या मैं प्रयोजन जान सकता हूँ?
महादेव, बस आपके दर्शन पाने हेतु ही मैंने ये तप किया है, इसके सिवाय मुझे कुछ नहीं चाहिए।
तथास्तु।
घोर तपस्या के पश्चात मुनिवर कई सालों बाद बाहर भ्रमण को निकले और फिर एक नगर के बाहर डेरा जमाकर ध्यान मग्न हो गए
ओम नमः शिवाय, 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 ओम नमः शिवाय।
और धीरे धीरे नगरवासी उनके दर्शनों को आने लगे।
अरे काका, ये देखिए, ये तो कोई तपस्वी जान पड़ते हैं।
हाँ माधव, लगता तो यही है।
इतने तपस्वी महाराज हमारे गांव में आए हैं, हमें इसकी सूचना तुरंत ही राज दरबार में देनी चाहिए।
चलो शीघ्र चलते हैं। महाराज की जय हो, महाराज की जय हो।
महाराज की जय हो, महाराज की जय हो। कहिए, कैसे आना हुआ?
महाराज, हमारे नगर में एक बहुत ही तपस्वी महाराज पधारे हैं और वो सागर तट पर तपस्या में लीन है। इसकी सूचना देने हेतु ही हम आपके समक्ष हाजिर हुए हैं।
अगर ऐसा है तो हमें तुरंत ही वहां चलकर उनका उचित आदर सत्कार करना चाहिए।
और महाराज स्वयं अपने घोड़े पर सवार होकर साधना स्थल की ओर निकल पड़े।
प्रणाम मुनिवर। मुनिवर, आपको कोटि कोटि नमन।
दीर्घायु भव राजन। राजन, कुछ चिंतित प्रतीत होते हो।
महात्मन, आप तो सर्वज्ञानी हैं। एक चिंता है जो मुझे रात दिन खाई जाती है।
निसंकोच कहो राजन।
महात्मन, एक बार मेरे राज्य में बहुत बड़ा अकाल पड़ा। सारे खेत खलियान सूख गए, अनाज की बहुत कमी हो गई। उस अकाल के दौरान पूरा राजकोष लगभग खाली सा हो गया, लेकिन समय के साथ साथ अकाल की वो घड़ी गुजर गई और सब कुछ ठीक होता चला गया। लेकिन मेरे दिल में उस अकाल का एक डर सा बैठ गया कि कहीं वो परिस्थितियां दोबारा बन गई तो क्या होगा। और भी कई सारी चिंताएं, जैसे शत्रुओं का भय, अकाल की चिंता, मंत्रियों का षड्यंत्र आदि चिंताएं मुझे दिन रात घेरे रहती हैं। मेरी भूख प्यास भी चली गई है। वहीं जब मैं अपने बगीचे में काम करने वाले माली को देखता हूँ तो वो दिन भर मेहनत करता है, रूखा सूखा खाता है, लेकिन खुश रहता है। और मैं एक राजा होते हुए भी सारा दिन चिंता में व्यतीत करता हूँ और भूख प्यास भी मेरी चली गई है। अब आप ही कोई इसका समाधान बताइए मुनिवर।
राजन, तुम्हारी सारी चिंताओं की जड़ ये राजपाट है। तुम ऐसा करो, अपना ये राजपाट अपने पुत्र को सौंप दो और चिंताओं से मुक्त हो जाओ।
मुनिवर, लेकिन मेरा पुत्र तो अभी बहुत छोटा है।
राजन, तो ऐसा करो, तुम ये सारा राजपाट मुझे सौंप दो।
ठीक है मुनिवर, मैं आज से अपना सारा राजपाट आपको सौंपता हूँ।
राजन, लेकिन अब तुम क्या करोगे? तुमने अपना सारा राजपाट मुझे सौंप दिया है। इसका अर्थ यह है कि सारी संपदा, तमाम राजकोष, तमाम धन दौलत, ऐश्वर्य, तुमने सब कुछ मुझे सौंप दिया है। अब तुम्हारे पास कुछ भी नहीं है, तो अब तुम जीवन यापन के लिए क्या करोगे?
मुनिवर, मैं कोई दूसरा काम कर लूंगा, किसी के यहाँ नौकरी कर लूंगा।
राजन, अगर तुम्हें नौकरी ही करनी है तो तुम मेरे यहाँ ही कर लो। मैं तुम्हें आज से अपने सारे राजकार्यों की देखभाल के लिए नियुक्त करता हूँ।
और इस तरह राजा अपना सारा राजपाट साधु महाराज को सौंप कर एक नौकर की भांति राज्य की देखभाल करने लगा। कुछ दिनों पश्चात मुनिवर फिर से उस नगर को भ्रमण हेतु आए और राजा से मिले।
राजन, अब बताओ तुम्हारे क्या हाल है? अब तुम्हें भूख प्यास लगती है, नींद आती है या नहीं?
मुनिवर, अब तो सब कुछ ठीक है, मैं पहले से बहुत ज्यादा खुश हूँ। लेकिन मेरी समझ में एक बात नहीं आती कि पहले भी मैं सारा राजकार्य खुद करता था, आज भी ये सारा राजकार्य खुद करता हूँ, लेकिन पहले मैं दुखी था, लेकिन अब मैं खुश हूँ। ऐसा क्यों महात्मन?
हे राजन, तुम जब पहले अपना राज कार्य करते थे तुम उसे बोझ समझकर किया करते थे। तुमने अपने ऊपर पड़ी सारी जिम्मेदारियों को अपना बोझ बना लिया था और इसी बोझ के चलते तुम परेशान और चिंतित रहने लगे थे। लेकिन जब से तुमने अपना राजपाट मुझे सौंपा, तुम उस चिंता से मुक्त हो गए और सारे कार्य एक नौकरी की भांति, एक नौकर की भांति अपना कर्तव्य समझकर करते रहे। इसीलिए तुम आज खुश हो। जब तक तुम अपने कार्य को, अपनी जिम्मेदारियों को अपना बोझ बना के चलते रहोगे, तब तक तुम सुखी नहीं रह सकते।
मुनिवर, अब सब कुछ मेरी समझ में आ गया है। मैं आपका बहुत ही आभारी हूँ कि आपने मेरे चक्षु खोल दिए।
हे राजन, अगर सब कुछ तुम्हारी समझ में आ ही गया है तो अपना ये राजपाट संभालो और मुझे इस जिम्मेदारी से मुक्त करो।
दोस्तों, हमें इस प्रसंग से ये सीखने को मिलता है कि हमें जीवन में जो भी कार्य करना चाहिए वो अपना कर्तव्य समझकर करना चाहिए, ना कि बोझ समझकर। क्योंकि अगर हम किसी कार्य को बोझ समझकर करेंगे तो हम उससे दूर होते चले जाएंगे और हमें चिंताएं घेर लेंगी। तो ये चिंता से मुक्त रहने का भी बहुत बढ़िया तरीका है और कार्य में प्रगति करने का भी। तो हमेशा खुश रहें और कर्तव्य का पालन करें।